Hello friends, मैं हूं अजीज, आप देख रहे हैं movies talk channel, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं JOKER 2 film की अनाउंसमेंट के बारे में और हाँ, इससे रिलेटेड आई हुई सारी की सारी डिटेल्स के भी बारे में, जिस अपडेट में मैं ही लेट हूँ। हालांकि ये बात आपको बहुत ही अच्छी तरीके से पता चल गई होगी कि इस फिल्म को लेकर फिलहाल तो चल क्या रहा है, आई मीन क्या क्या चल रहा है, जिसमें एक नाम Lady Gaga का जुड़ा हुआ है और इससे रिलेटेड भी कई सारी अच्छी खासी डिटेल्स निकल कर आ चुकी है, जिस पर एक पूरी की पूरी डेडिकेटेड वीडियो तो बनती ही है। लेकिन अब उन डिटेल्स में जाने से पहले बनेगी मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट, जो कि हर बार की तरह इस चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की है। सो फ्रेंड्स, जब से इस फिल्म की अनाउंसमेंट की गई है तो उससे डीसी के एक वर्ग के फैन जो खास करके जोकर फिल्म के प्रीक्वल या फिर सीक्वल को बिल्कुल भी देखना नहीं चाहते इस जॉनर में, उन्हें ही कहीं ना कहीं डिसअपॉइंटमेंट फील हो रही है इसी बात को लेकर कि इस फिल्म का सीक्वल बिल्कुल भी नहीं बनता, क्योंकि ये कहानी बस एक ही पार्ट की थी जिसमें हमें कहानी आर्थर कैरी की बताई गई, जोकर की बिल्कुल भी नहीं। जबकि अगर देखा जाए तो फिल्म का एंड एक ऐसी पॉसिबिलिटी की एंडिंग पर है जिसके सीक्वल आने के बहुत ही ज्यादा चांसेस बनते हैं और ऐसे में जब फिल्म वन बिलियन के आंकड़े को पार कर ले, वो भी काफी कम बजट में बनने के बाद, तो फिर यहाँ पर सीक्वल के पॉसिबिलिटी बहुत ही ज्यादा बढ़ जाती है। और हाँ, एकेडमी अवार्ड की नॉमिनेशन भी, जिसने इस फिल्म को एक ऐसे मुकाम पर लाकर खड़ा कर दिया कि डीसी वाले इस फिल्म के यूनिवर्स को आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं और इस तरीके के डार्क टोन को भी, इसलिए मैट रीव्स की Batman 2 की ऑफिशियली अनाउंसमेंट भी की गई है। लेकिन फिलहाल तो वो एक अलग टॉपिक है, क्योंकि यहाँ पर बात चल रही है जोकर फिल्म की, वो भी जैकविन फिनिक्स के यूनिवर्स की, जिस यूनिवर्स में ब्रूस वेन तो एग्जिस्ट करता है लेकिन छोटे से बच्चे के रूप में। लेकिन यहाँ पर जिस केओस की शुरुआत जैकविन फिनिक्स के जोकर यानी कि आर्थर ने कर दी है, वो भी जोकर बनकर, उससे अब इस दुनिया में क्या कुछ होगा उसी स्टोरी लाइन पर यह फिल्म चलने वाली है, जो कि अगेन सुनने में अच्छा लगता है, क्योंकि अब इस फिल्म के टाइटल की एक हिसाब से कंफर्मेशन के अनाउंसमेंट के बाद हमें यह अंदाजा तो हो गया था कि फिल्म के सीक्वल में असल में क्या करने की कोशिश की जा रही है, जिसके टाइटल की अनाउंसमेंट खुद फिल्म के डायरेक्टर फिलिप टॉड ने की थी, वो भी जैकविन फिनिक्स के रिटर्न की कंफर्मेशन के साथ, जो पिक आपको स्क्रीन पर दिख भी रही है। और हाँ, इस फिल्म की पूरी के पूरी स्क्रिप्टिंग की बुक भी, जिसमें कहानी लिखने की जिम्मेदारी अब भी टॉड फिलिप्स के साथ स्कॉट सिल्वर ने उठा रखी है। बाकी फिल्म का टाइटल जोकर के अलावा फॉलियर ड्यूल के साथ कंप्लीट होता है, जिसके अगर डिटेल में मतलब की बात करें तो जोकर जैसी एक और पर्सनैलिटी उसी को देखकर पूरी तरीके से इंस्पायर हुई है और हाँ, उसके नक्शे कदम पर ही चलना चाहती है। जिसके बाद फिर क्या था, फैंस की थियरी सीधे विलियम डेफ्यू के आइडिया पर आ गई, जिसमें उनकी स्टोरी लाइन में जोकर के इस कारनामों को काफी ज्यादा सीरियस वेव से दूसरा एंटिटी कॉपी कर रहा है, यानी कि उसका फॉलोवर्स, जिसे बाद में ढूंढने की जिम्मेदारी आर्थर खुद उठाता है। तो ये प्लॉट भी इंटरेस्टिंग है, एक ही यूनिवर्स में दो जोकर के होने की, जिससे इस यूनिवर्स को एक और नया जोकर ठीक कॉमिक बुक की तरह मिल जाएगा, जिस कॉमिक बुक में हमने एक नहीं बल्कि तीन तीन जोकर को एक ही साथ एक ही यूनिवर्स में देखा है, जो नहीं कोई मल्टीवर्स से नहीं बल्कि एक ही यूनिवर्स के है, जो जोकर से बहुत ही ज्यादा इंस्पायर होकर उसी की राह पर चलते हैं, ताकि वो तीनों मिलकर एक साथ ब्रूस वेन यानी कि Batman को ही ज्यादा परेशान कर सके। लेकिन अब अगर फिल्म की बात करें तो फिल्म फिलहाल तो स्टेज पर बिल्कुल भी जाना नहीं चाहती, क्योंकि फिल्म की और ही अलग प्लानिंग चल रही है, जिसकी डिटेल आती है Lady Gaga की कास्टिंग से, जो नाम फिलहाल तो अभी वार्नर ब्रदर्स की लिस्ट में है और हो सकता है कि इस डील से लेडी गागा इस टॉड फिलिप के यूनिवर्स की Harley Quinn बन जाए, अगर वो इस रोल के लिए हाँ करती है तो ही। क्योंकि अगर देखा जाए तो मार्गो रॉबिट्स के बाद इस अलग यूनिवर्स में भी Harley Quinn की जरूरत है, जो नाम मेरे ख्याल से Lady Gaga का इतना ज्यादा परफेक्ट लग रहा है कि उनकी कास्टिंग इस रोल में कहीं ना कहीं हो ही जाएगी। और अब अगर उन डिटेल्स पर आए तो उसके पीछे का रीजन है फिल्म के डायरेक्टर टॉड फिलिप्स और प्रोड्यूसर ब्रैडली कूपर भी, जिन दोनों की जोड़ी इतनी ज्यादा तगड़ी है कि इनकी पार्टनरशिप हैंगओवर से लेकर अ स्टार इज बॉर्न और जोकर फिल्म तक रही है, जिस फिल्म को ब्रैडली कूपर ने प्रोड्यूस किया है वार्नर ब्रदर्स के साथ मिलकर, और फिलिप टॉड ने ब्रैडली कूपर की film a star is born, जिस फिल्म में हाँ ब्रैडली कूपर के अपोजिट Lady Gaga थी, यानी कि ये दोनों मिलकर कहीं ना कहीं Lady Gaga को Harley Quinn बनने के लिए कन्विंस कर सकते हैं। इसलिए डेडलाइन से लेकर हॉलीवुड रिपोर्टर तक वालों की वेबसाइट ने Lady Gaga का नाम सबसे पहले सजेस्ट किया, जो फिलहाल तो Harley Quinn के रोल के लिए सबसे ज्यादा आगे है। बाकी हो सकता है कि इस वीडियो के अपलोड होने से पहले ये डील हो भी जाए और आपको उसका पता भी चल जाए कि अब ये न्यूज ऑफिशियल है, जिसके पीछे की सारी की सारी पॉसिबिलिटी मैं आपको बता चुका हूँ। और मुझे डीसी फैंस को ये बात बताने की जरूरत नहीं है कि इस फिल्म के टाइटल के अकॉर्डिंग Harley Quinn इस फिल्म में क्या करेगी। बाकी जिन्हें नहीं पता तो मैं उन्हें काफी शॉर्ट में कर समझाता हूँ कि इस फिल्म के टाइटल के अकॉर्डिंग जैसी हरकतें जैकलिन फिनिक्स के आर्थर के कैरेक्टर की इस पूरी की पूरी फिल्म में रही थी, उसी से Harley Quinn भी इंस्पायर हुई थी, जो गौतम सिटी के आर्खम असाइलम में एक्चुअल में आर्थर को ठीक करने के लिए आई थी, क्योंकि वो भी प्रोफेशनली एक डॉक्टर थी जो जोकर से इतना ज्यादा इंस्पायर हो गई कि उसे ठीक करने की बजाय वो उसी के रास्ते पर चलना शुरू कर चुकी थी। और फिर क्या, यहाँ से इन दोनों की जोड़ी बन गई, जिसमें कभी कभी ब्रेकअप तो केओस नाम की चीजें होती रहती है, क्योंकि इन दोनों की जोड़ी ही ऐसी है जिनके अगर एनिमेटेड वर्जन पर आए तो एनिमेटेड वर्जन में जोकर ने कभी भी Harley Quinn को अपनी लव इंटरेस्ट की तरह बिल्कुल भी ट्रीट नहीं किया है, बल्कि इसी तरीके का रखा है कि वो उसके सारे के सारे काम आग बंद कर अंधभक्तों की तरह करे। और गेस what, Harley Quinn वैसा करती भी है, क्योंकि कहीं ना कहीं Harley Quinn आर्थर से बहुत ज्यादा प्यार भी करती है, जिसके लिए वो अपनी जान तक निछावर कर सकती है। लेकिन अब टॉड फिलिप्स के यूनिवर्स की बात करें तो ये यूनिवर्स इतना ज्यादा रियल है कि इस रियलिटी में पागलपन का लेवल बहुत ही ज्यादा अलग लेवल पर ले जाया जा सकता है, ठीक जैसा हमने इस फिल्म के फर्स्ट पार्ट में देखा। लेकिन सेकंड पार्ट में केओस काफी ज्यादा बड़ा होना चाहिए, क्योंकि अब असल में जाकर आर्थर जोकर में पूरी तरीके से खुद को कन्वर्ट कर चुका है। तो अब बारी Harley Quinn की है, जिसमें ये दोनों मिलकर क्या कुछ करेंगे क्या नहीं उसका पता तो फिल्म आने के बाद ही चलेगा, उसके पहले बिल्कुल भी नहीं। लेकिन अब यहाँ पर बात करते हैं कुछ पॉसिबिलिटी की, क्योंकि पहली फिल्म का रेफरेंस हमारे सामने इतना ज्यादा अच्छी तरीके से क्लियर है कि हम उसे देखकर ये बात बहुत ही श्योरिटी कह सकते हैं कि फिल्म पूरी तरीके से मार्टिन स्कॉर्सेज़ी के यूनिवर्स से इंस्पायर है। आई मीन उनके यूनिवर्स की दो फिल्मों से, जिनमें से एक नाम टैक्सी ड्राइवर का आता है तो दूसरी film the king of comedy का, जिन दोनों ही फिल्म के फ्लेवर को मिलाकर फिलिप टॉड ने फैंस के लिए स्कॉट सिल्वर के साथ मिलकर एक ऐसा यूनिवर्स क्रिएट कर दिया है जिसमें अब कुछ भी रियलिटी के नाम पर किया जा सकता है, वो भी बहुत ही अच्छी तरीके से, जिनकी पॉसिबिलिटी आपके दिमाग में भी चल रही होगी। और उसी से हटकर अब फिर से बात करें मार्टिन स्कॉर्सेज़ी के यूनिवर्स की फिल्मों की, तो जब दो फिल्मों को इंस्पायर कर कर जोकर जैसी काफी अच्छी फिल्म बनाई जा सकती है तो हो सकता है कि मार्टिन स्कॉर्सेसी के यूनिवर्स में ऐसी कुछ और भी फिल्में पड़ी हो जिसकी आसानी एक और कंफर्मेशन से हो जाती है कि ये फिल्म इस बार म्यूजिकल रहेगी, जिस नाम को सुनने के बाद कई सारे डाई हार्ड फैंस तो पूरी तरीके से शॉक में चले गए कि जोकर 2 फिल्म का सीक्वल असल में किस दिशा में जा रहा है, क्योंकि पहले पार्ट में हमें एक अच्छी स्टोरी लाइन के साथ साथ जोकर का आइकॉनिक डांस भी दिखाया गया था और उसकी पूरी की पूरी ख्यालों की दुनिया भी, जिसे शायद से ध्यान में रखकर क्रिएटर्स की तरफ से इस तरीके का डिसीजन लिया गया है, जो मुझे लगता है कि ठीक भी है। क्योंकि अगर अपन पॉसिबिलिटी की बात करें तो एग्जाम्पल जैसे कि मैंने कहा जोकर वन फिल्म का हमें मिलता ही है, जिसमें जोकर अपनी दुनिया में खोकर पूरी तरीके से मस्त रहना चाहता है, जिसके बाहर का केओस कितना ज्यादा खतरनाक है उसकी उसे कोई भी परवाह नहीं, क्योंकि वो अपनी दुनिया में मगन काफी कूल स्टेप के डांस करता है, जिसकी जोड़ी अगर हार्ली क्विन के साथ जाकर मिलेगी तो बर्ड्स ऑफ प्रे फिल्म का एग्जाम्पल इस बात की कंफर्मेशन कर देता है कि हार्ली क्विन के दिमाग में ज्यादातर तो म्यूजिकल नंबर ही चलते हैं, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा दुनिया उनकी नजर में असल में काफी ज्यादा खूबसूरत और एक म्यूजिकल प्ले ही है। ऐसे में स्टूडियो का लिया गया यह डिसीजन म्यूजिकल का इस एंगल में बहुत ही जाकर फिट बैठता है। बाकी अब इसके एग्जाम्पल की बात करें तो 1994 की फिल्म नेचुरल बॉर्न किलर भी एक अच्छा खासा आइडिया दे देती है कि दो जोड़ी अगर पूरी तरीके से दिमाग से पैदल हो तो उनके केओस कितने ज्यादा डेडली हो सकते हैं। बस ऐसे यूनिवर्स में देरी है तो म्यूजिकल नंबर को ऐड करने की, और अब उससे हटकर मार्टिन स्कॉर्सेसी के यूनिवर्स पर आए तो ऐसा म्यूजिकल नंबर उनकी तरफ से 1977 में बनाया गया था, जिस फिल्म का टाइटल न्यूयॉर्क न्यूयॉर्क था, जो कहानी ऐसे ही दो कपल पर फोकस करती है जो अपने लाइफ में कई सारे स्ट्रगल्स को फील करते हुए अगेन एक म्यूजिकल नंबर की अच्छी खासी फिल्म देते हैं। और इसके अलावा स्टार इज बॉर्न फिल्म भी है, जिस फिल्म में म्यूजिकल को अच्छी तरीके से यूज करते हुए स्टोरी का बैलेंस भी अच्छी तरीके से बनाया गया था। बस अब देखना यह है कि इनमें से किस आइडिया को पिक कर कर जोकर 2 फिल्म की कहानी को लिखा गया है, क्योंकि सारी की सारी पॉसिबिलिटी इस फिल्म के कंप्लीट ब्रेकडाउन कर कर मैंने आपके सामने रख दी है, जिन्हें लेकर अब आपका टेक क्या है उस बारे में आप मुझे कमेंट कर कर जरूर बताइएगा, क्योंकि अब वक्त है वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। मैं हूं अजीज, आप देख रहे थे movies talk चैनल, जिसे अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। बाकी अब मैं मिलूंगा जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में किसी और फिल्म या फिर किसी और सीरीज के टॉपिक पर बात करते हुए। तब तक के लिए आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को भी इंजॉय कीजिए और टिल then बाय।